जीवन का हर शन निर्णे का शन होता है प्रतेख पद पर दूसरे पद के विशे में कोई निर्णे करना ही पड़ता है और निर्णे निर्णे अपना प्रभाव छोड़ जाता है आज किये गए निर्णे भविश्य में सुख अत्वा दुख निर्मित करते हैं ना केवल अपने लिए अपने परिवार के लिए आने वाली पीडियों के लिए जब कोई दुविधा सामने आती है तो मन व्याकुल बोजाता है अनुष्चय से भर जाता है निर्णे का वोक्षण युद्ध बन जाता है और मन बन जाता है युद्ध भूमी अधिक्टर निर्णे हम दुविधा का उपाय करने के लिए ने केवल मन को चांद करने के लिए ले देंगे पर क्या कोई दोड़ते हुए भोजन कर सकता है नहीं तो क्या युद्ध से जूचता हुआ मन कोई योग्य निर्णे ले पाएगा वास्तव में शांत मन से जब कोई निर्णे करता है तो अपने लिए सुखद भविष्य बनाता है किन्तु अपने मन को शांत करने के लिए जब कोई निर्णे करता है तो वो व्यक्ति भविष्य में अपने लिए काटो भरा व्रिक्ष लगाता स्वाइम विचार कीजिएगा निर्ने के एक्षण्ड में हम सदा है किसी अन्य के सुझाव, तूचना, मंत्रना या परामर्ष को आधार बनाते हैं और हमारे भविष्य का आधार हमारे आज दिये गए निर्ने के उपर होता है तो क्या हमारा भविष्य, किसी अन्य के परामर्ष, किसी अन्य के सुझाव का फल है क्या हमारा संपून जीवन किसी अन्य की बुद्धी का परिणाम क्या हमने कभी विचार किया है कब का अनुभव है कि भिन भिन लोग एक ही सिती में भिन भिन परामर्ष देते हैं मंदिर में खड़ा भग कहता है कि दान करना चाहिए और चोर कहता है यदि अफसर मिले तो इस मूर्ती के श्रिंगार चुराता है धर्म से भरा रिदे धर्म मैं सुझाव देता है और अधर्म से भरा रिदे अधर्म का परामर्ष देता है धर्म मैं सुझाव का स्विकार ही मनुष्य को सुख की और ले जाता है किन्तु ऐसे परामश्व का स्विकार करना तभी संबभ होता है जब रिदय में धर्म अर्थात किसी का सुझाव अत्वा परामश्व स्विकार करने से पूर तो एम अपने रिदय में धर्म को साफित करना क्या आवश्चक नहीं तो एम विचार कीजिए भविष्चे के अधार पर सब आज का निर्णे लेना चाहते हैं भविष्चे में सुख मिले भविष्चे सुरक्षे थो ऐसे निर्णे आज लेने का प्रेथ में रहता है सबका आप अपने जीवन को देखिए क्या आपके अधिक्तर निर्णे के पीछे भविष्चे का विचार नहीं होता और हो भी क्यों ना अपने जीवन को सरल और सुख्मय बनाने का प्रैत्न करने का अधिकार सब का है पर भविश्य तो कोई नहीं जानता केवल कलपना ही की जा सकती है तो जीवन के सारे महत्वपून निन्ने कलपनाओं के आधार पर ही करते हैं हम क्या निन्ने करने का कोई तीसरा मार्ग हो सकता है विचार कीजिए सारे सुखों का आधार धर्म है और वो धर्म मनुष्य के रदय में बसता है तो प्रतेक निन्ने से पूर्व स्वयम अपने रदय से प्रश्न अवश्य पूछ लेना कि ये निन्ने स्वार्थ से जन्मा है या धर्म से क्या इतना परियाप्त नहीं भविश्य के बदले धर्म का विचार करने से क्या भविश्य अधिक सुखपूर नहीं होगा स्वयम विचार कीजिए स्वयम अपनाब्जद नहीं होगा एंदविए झाल हुआ नहीं होगा उन्मा है झाल झाल